आपके अपने YouTube चैनल pratiyogitaaadhargyan में आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो है द प्लेटफॉर्म रुक्मिणी प्रकाशन के सार संग्रह। इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस करिए। मैं प्रत्येक महीने प्रतियोगिता दर्पण, सामान्य ज्ञान दर्पण तथा सक्सेस मिरर का सार संग्रह आप लोगों के सामने रखता हूं। तो आज का वीडियो है रुक्मिणी प्रकाशन के सार संग्रह। इसका पहला खंड है भारतीय इतिहास एवं संस्कृति। इसका पहला खंड है भारतीय इतिहास एवं संस्कृति। संगम युगीन ग्रंथ तोलकक्कापियम किस विषय से संबंधित है? व्याकरण और काव्य से। सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। सर्व कर किस पर लगाया जाता था? सिंचाई पर। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मक्खली गोसाल। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India नामक अपनी पुस्तक में। रोलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया था? 1919 में। विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? अंठावन पूर्व से। वनावली एक प्राचीन स्थल है जहां उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी की खुदाई में सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले। यह स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? हरियाणा में। सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? कालीबंगा में। ऋग्वेद में ऐसी कन्याओं के उदाहरण भी मिलते हैं जो दीर्घकाल तक अथवा आजीवन अविवाहित रहती थी। ऐसी कन्याओं को क्या कहते थे? अमाजू। महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश में कौन राज करता था? प्रसेनजित। किस शासक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्र को मगध राज की राजधानी बनाया था? कालाशोक ने। अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? तेरहवें शिलालेख में। पुष्यमित्र शुंग ने किस शासक की हत्या करके पाटलिपुत्र की गद्दी पर अधिकार किया था? बृहद बृहद्रथ की। चालीस गुलामों के दल का विनाश किस सुल्तान ने किया था? बलबन ने। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी। क्लाइव ने सैनिक सुधारों के लिए सेना को तीन भागों में बांटा। सेना का एक भाग मुंगेर में, दूसरा भाग बांकीपुर में नियुक्त किया गया, तीसरा भाग कहाँ नियुक्त किया गया था?
इलाहाबाद में। प्रसिद्ध बीबी का मकबरा किसने किसकी यादगार में बनाया? औरंगजेब ने अपनी बीबी बेगम रबिया दुरानी की यादगार में औरंगाबाद में बनवाया। प्रसिद्ध चित्र वाज के चित्रकार कौन थे? उस्ताद मंसूर। प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक कौन है? भास्कराचार्य। शिशुपाल वध किसकी कृति है? माघ की। स्यायवाद का अर्थ है शायद है भी और नहीं भी। अकबर का शिक्षक कौन था? मीर अब्दुल लतीफ। प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने भेंट किया था? मीर जुमला ने। शाहजहां ने महाकविराय की पदवी किसको दी थी? पंडित जगन्नाथ को। अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत थी हुमायूं का मकबरा। कौन सा मुगल शासक शाही दरवेश एवं जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता था? औरंगजेब। अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? बृहद्रथ। हर्ष की पराजय किसके हाथों हुई? पुलकेशिन द्वितीय के। ललितादित्य किस वंश, किस राज्य का शासक था? कश्मीर का। हुमायूं नामा किसकी कृति है? गुलबदन बेगम की। बहमनी राज्य के विघटन के उपरांत दक्षिण में कितने मुस्लिम राज्यों का उदय हुआ? पांच का। मध्यकाल में विवाह कर किस राज्य में लिया जाता था तथा किस विवाह को इस कर से मुक्त रखा गया था? विजयनगर साम्राज्य, विधवा पुनर्विवाह। प्राचीन भारतीय चिकित्सक चरक किस शासक के दरबार में थे? कनिष्क के दरबार में। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी किस विभाग की देखभाल करता था? सैनिक विभाग की। त्रिवानापल्ली के घर में क्लाइव ने किसकी रक्षा की? मोहम्मद अली की। ऋग्वेद में हिरण्यगर्भ हिरण्यमर्म की उपाधि किसे दी गई? इंद्र को। यम द्वारा नचिकेता और उसके तीन वर प्राप्त करने की कहानी किसमें वर्णित है? कठोपनिषद में। कौटिल्य कहाँ का ब्राह्मण था? पाटलिपुत्र का। कौमुदी महोत्सव नामक पुस्तक किस शासक की सफलता सफलताओं और उपलब्धियों का वर्णन करती है? चंद्रगुप्त की। कल्हण की राजतरंगिणी में वर्णित अंतिम शासक कौन है? जय सिंह। कुतुबुद्दीन का मकबरा कहाँ स्थित है? लाहौर में। रजिया की असफलता का सबसे बड़ा कारण माना जाता है नारी होना। दिल्ली के किस सुल्तान ने अपने सिक्कों से खलीफा शब्द हटाया? मोहम्मद बिन तुगलक ने। पुरंदर के घेरे में तोपखाने के अधिकारी के रूप में किस विदेशी यात्री ने भाग लिया? मनुची ने। प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत के चित्र कहाँ मिलते हैं? रजनामा में। संसार अस्थिर और क्षणिक है, क्षणभंगुरवाद के नाम से ज्ञात होने वाले इस विचार को सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? महात्मा बुद्ध ने। ऋषिपत्तनम या सारनाथ में बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उद्देश्य किस नाम से जाना जाता है? धर्मचक्र प्रवर्तक। अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? मीर बाकी ने। टोडरमल ने किस क्षेत्र में योगदान के लिए ख्याति अर्जित की थी? भू राजस्व प्रबंधन के क्षेत्र में। इब्न बतूता की भारत यात्रा किस शासक के काल में हुई? मोहम्मद बिन तुगलक के शासन काल में। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? जहांगीर का लाहौर पाकिस्तान में, बाबर का काबुल में, अफगानिस्तान में। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई? 712 ईस्वी में। महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? उतबी। पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी कहाँ थी? वातापी। मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त की थी? मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने। आंध्र सातवाहन वंश का वह कौन शासक था जिसने वैन कंटक स्वामी की उपाधि धारण की थी? गौतमीपुत्र सातकर्णी। हर्ष के शासनकाल में भूमि कर कृषि उत्पादन का कितना भाग वसूला जाता था? एक बटे छह भाग। घाटी सभ्यता के किस स्थल में प्राक सैधव संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जूते हुए खेत का साक्ष्य मिला है? कालीबंगा, राजस्थान में। किस मंदिर में शिखर का सबसे पहला उदाहरण मिलता है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर। बौद्ध धर्म की किस संगति में बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान और महायान में विभाजित हो गया? चौथी संगति। मानव जीवन की घटनाओं का लिखित वर्णन क्या कहलाता है? इतिहास। जिस काल में मानव की घटनाओं का कोई लिखित वर्णन नहीं होता उस काल को क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक काल। जिस काल में लेखन कला के प्रचलन के बाद उपलब्ध लेख पढ़े नहीं जा सके उस काल को कहा जाता है आद्य ऐतिहासिक काल। आधुनिक मनुष्य का प्रवेश धरती पर कब से माना जाता है? तीस से चालीस हजार वर्ष पूर्व। इसी कड़ी में अगला खंड है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए ए ओ ह्यूम को किस वायसराय ने प्रेरित किया था? लॉर्ड डफरिन ने। द रिवोल्यूशनरी के संपादक कौन थे? Sachindranath Sanyal. Political freedom is the life base of nation, ये नारा किसका था? अरविंद घोष का। How India fought for freedom किसकी कृति है? एनी बेसेंट की। बंगाल विभाजन के रद्द होने के समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग। असहयोग आंदोलन के पहले दिन प्रातः किस भारतीय नेता का निधन हुआ हुआ था? बाल गंगाधर तिलक का। महात्मा गांधी ने अपने विचारों के प्रसारण हेतु किस समाचार पत्र का संपादन किया था? हरिजन का। पूना पैक्ट किन किन के मध्य हुआ था? महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के मध्य। कांग्रेस ने गोलमेज कॉन्फ्रेंस की किस बैठक में भाग लिया था? द्वितीय बैठक में 1931 में। किस धनाढ्य व्यापारी ने ईस्ट इंडिया कंपनी को ऋण दिया था? वीर जी वोहरा नामक व्यापारी ने। किसने कहा था, यदि मुझे एक से अधिक जीवन मिले तो मैं उन सबको अपने देश के लिए बलिदान कर दूंगा? करतार सिंह सराभा ने। नायर सर्विस सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मन्मथ पद्मनाभ पिल्ले द्वारा। किस नेता ने 1942-43 के घटनाक्रमों को विपत्ति की संज्ञा प्रदान की थी? महात्मा गांधी ने। रानी गुईडली का संबंध किस विद्रोह से है? नागा विद्रोह 1932। स्वदेशी आंदोलन के अंतर्गत राष्ट्रवादियों द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद का गठन कब किया गया था? 1906 में। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय कौन सा शिष्टमंडल नेपाल भेजा गया था? क्रिकपैटिक शिष्टमंडल। राजमुंदरी सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? वीरेशलिंगम पंतुल ने। अठारह के विद्रोह को किसने धर्मांध ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध कहा था? एल ई आर रिज ने। बंगभंग आंदोलन बंगभंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के, के किस निर्णय को पोस्ट डेटेड चेक कहकर ठुकरा दिया था? क्रिप्स मिशन को। जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया, कांग्रेस के अध्यक्ष कौन था? मौलाना अबुल कलाम आजाद। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? 5 मार्च 1931। 1922 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने। साइमन कमीशन किस वर्ष भारत आया? 1928 में। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया था? चंद्रशेखर आजाद व उनके साथियों ने। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन का प्रथम सत्याग्रही सत्याग्रही किसे चुना? विनोबा भावे को।
चोरा चोरी हिंसा के कारण महात्मा गांधी ने 1922 में कौन सा आंदोलन वापस लिया था? असहयोग आंदोलन। बंगाली देशभक्ति की बाइबिल मानी जाने वाली पुस्तक है आनंद मठ। संभलपुर, जैतपुर, बघात किस सिद्धांत के अंतर्गत अंग्रेजी राज्य में मिलाए गए? गोद निषेध सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत। बाल गंगाधर तिलक ने किसके विरुद्ध मानहानि का दावा किया था? वैलेंटाइन सिरोल के विरुद्ध। मद्रास में होम रूल लीग के प्रधान नेता कौन थे? सुब्रमण्यम अय्यर। बिना अपील बिना दल, वकील बिना दलील का कानून किसे कहा गया था? रोलेट एक्ट को। 1926 में पंजाब में नौजवान भारत सभा की स्थापना हुई। इसके प्रथम सचिव कौन थे? भगत सिंह। नागरिक अवज्ञा आंदोलन में गढ़वाली सिपाहियों के दो प्लाटूनों ने अहिंसक प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से मना कर दिया था। इन प्लाटूनों का नेता कौन था? चंद्र सिंह गढ़वाली। गांधी जी ने अपने प्रसिद्ध दांडी मार्च में कितने चुने हुए अनुयायियों को साथ लेकर साबरमती से चले थे? 78, अठहत्तर। कांग्रेस ने पहली बार स्वराज की मांग अपने किस अधिवेशन में की थी? कलकत्ता अधिवेशन 1906 में। अठारह में मेरठ छावनी में विद्रोह का दिन क्या था? 10 मई। अठारह के विद्रोह में जनता के किस वर्ग ने भागीदारी नहीं की थी? शिक्षित मध्यम वर्ग। History of the Indian unity नामक पुस्तक का लेखक कौन है? चार्ल्स बोल। अठारह की क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? चर्बी युक्त कारतूसों के प्रयोग की अफवाह। किस मुगल बादशाह ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी? अकबर द्वितीय ने। हिंदू मंदिरों में प्रवेश तथा सार्वजनिक सड़कों पर हरिजनों के चलने को लेकर त्रावणकोर के गांव में चलाए गए आंदोलन का क्या नाम था? वायकोम आंदोलन। अखिल भारतीय किसान अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था? स्वामी सहजानंद। अठारह सौ चौवन के वुड के घोषणा पत्र में किसके विकास पर जोर दिया गया? माध्यमिक और उच्च शिक्षा पर। एनी बेसेंट ने मद्रास के स्टैंडर्ड पत्र को किस नाम से चलाकर होम रूल आंदोलन के मुख्य प्रचारक बनाया? New India. सन्यासी विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? बंगाल में। किस समाचार पत्र ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपना नाम बांग्ला से अंग्रेजी साप्ताहिक में परिवर्तित कर लिया? अमृत बाजार पत्रिका। साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन करने में पुलिस लाठीचार्ज से लगी चोटों के फलस्वरूप किस नेता की मृत्यु हुई? लाला लाजपत राय की। भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का सूत्रपात किस अधिनियम से हुआ था?
1909 के अधिनियम से। केंद्र में द्वैत शासन का सिद्धांत किस अधिनियम से लागू किया गया? 1935 के अधिनियम से। साइमन साइमन कमीशन के विरोध के समय गुजरात में बालिकाओं के किस संगठन को स्थापित किया गया? मंजर सेना। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच रिपोर्ट किस समिति ने दी? हंटर समिति ने। भारतीय राज्यों तथा परमोच्च शक्ति के बीच संबंध किस समिति की रिपोर्ट में थे? बटलर समिति की रिपोर्ट में। वह कौन सा क्रांतिकारी था जिसने लंदन के कैक्सटन हॉल में डायर को गोली मारकर जलियांवाला हत्या जलियांवाला बाग हत्याकांड बदला लेने की अपनी प्रतिज्ञा पूर्ण की? उधम सिंह। कौन तीन भाई स्वतंत्रता की बलिवेदी पर चढ़कर अमर शहीद हुए? चापेकर बंधु, दामोदर, बालकृष्ण व वासुदेव चापेकर। अलीपुर जेल का इकवाली गवाह कौन था जिसकी सत्येंद्रनाथ बसु यादी ने हत्या कर दी? नरेंद्र गोसाई। सी एफ एंड्रूज को किस उपनाम से जाने जाते थे? दीन बंधु। सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला खंड है भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान। भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। योजना आयोग का गठन 1950 में किसके द्वारा हुआ? मंत्रिमंडल के निर्णय द्वारा। संविधान सभा को संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? प्रांतों की विधानसभाओं ने। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? ग्यारहवीं अनुसूची। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में निहित है? भाग चार में। दलबदल विरोधी कानून एंटी डिफेक्शन लॉ संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है? बावनवा फिफ्टी टू संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी। लोकसभा सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? पच्चीस वर्ष। सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का आधार किस जनसंख्या को निश्चित किया गया है? 2001 की जनसंख्या को। मूल अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर है? मूल अधिकार वाद योग्य हैं, जबकि नीति निर्देशक तत्व नहीं। भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार है भारत की जनता। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन यानी मिनी संविधान किसे कहा जाता है? बयालीसवें संविधान संशोधन को। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? एकल। किस संविधान संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
भारतीय संविधान में प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता है राष्ट्रपति। ब्रिटिश संसद द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट कब पारित किया गया? जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। संविधान बनाने वाली प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन संबंधित है किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने से। भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन में। कैबिनेट मिशन योजना में क्या संविधान निर्माण के लिए प्रस्तावित संविधान सभा को वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित करने को स्वीकार किया गया था? नहीं। संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? सोवियत संघ के संविधान से। राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा अनुसार किया जाएगा। यह कथन किसका है? के टी शाह का। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, थ्री सिक्स एट के संशोधन हेतु क्या संसद को विशेष बहुमत और कम से कम आधे राज्यों का अनुसमर्थन आवश्यक है? हाँ, किंतु सभी संशोधनों को नहीं। राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदाता मतदाता होते हैं लोकसभा तथा राज्यसभा के सभी सदस्य। किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता है? राज्यपाल की अनुमति के बिना। राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन अभिभाषण कौन तैयार करता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल। एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? दो बार। भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में किसी सदन का सदस्य नहीं है, उसे कितने समय बाद मंत्री पद से मुक्त हो, हो जाना पड़ता है? छह महीने के बाद। किस राज्य का लोकसभा तथा राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व है? उत्तर प्रदेश का। भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता कौन है? भारत का महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। संविधान की किस अनुसूची में केंद्र तथा राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा दिया हुआ है? सातवीं अनुसूची में। राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस राज्य का और कितना? राज्यसभा में राज्यों को सबसे अधिक प्रतिनिधित्व किस राज्य का और कितना है? उत्तर प्रदेश का थर्टी वन, इकतीस। भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं लोकसभा, राज्यसभा तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियां वर्णित हैं? अनुच्छेद एक सौ उनचास, वन फोर नाइन।
संविधान के किस अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध है? दसवीं अनुसूची। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर एकल संक्रमणीय मतदान द्वारा होता है। अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली तथा एकल संक्रमणीय मतदान का क्या तात्पर्य है? सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मत तथा संसद के निर्वाचित सदस्यों के मत आपस में बराबर हो, यह अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली कहलाती है। तथा एकल संक्रमणीय मत का तात्पर्य है कि मतदान वरीयता क्रम में दिया जाए। बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा के लिए कितनी सीट निर्धारित की गई है? लोकसभा में 40 तथा राज्यसभा में 16 सीट निर्धारित की गई है। भारतीय संघ की कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति है, उसमें संघ की कार्यपालिक शक्ति निहित है। राष्ट्रपति इस शक्ति का प्रयोग किसकी सहायता से करता है? केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सहायता से। राष्ट्रपति कितने समय अंतराल के पश्चात वित्त आयोग का गठन करता है? प्रत्येक पाँच वर्ष के पश्चात। संविधान सभा के प्रारूपण समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इस समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? सात। संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों के प्रावधानों को शामिल किया गया है? भाग तीन। संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है। यह स्वतंत्रता किस संविधान में अंतर्निहित है? अनुच्छेद उन्नीस एक को में। राज्यसभा तथा लोकसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष का मनोनयन किसके द्वारा किया जाता है? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। कलकत्ता प्रेसिडेंसी में कितने सदस्य थे? गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के चार सदस्य। वे सदस्य अपनी सत्ता का उपयोग किस रूप में करते थे? संयुक्त रूप से। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स किसके लिए था? व्यापारिक मामलों के लिए। बोर्ड ऑफ कंट्रोलर किसके लिए था? राजनीतिक मामलों के लिए। कौन से अधिनियम के अंतर्गत नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों के वेतन को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई? सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के चार्टर अधिनियम द्वारा। किस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? 1833 का चार्टर अधिनियम। कितने सदस्यों को भारत परिषद का सर्जन हुआ? कितने सदस्यों की भारत परिषद का सर्जन हुआ? पंद्रह। गवर्नर जनरल के बंगाल, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत और पंजाब में विधान परिषद स्थापित करने की शक्ति किस अधिनियम के अंतर्गत प्रदान की गई? अठारह सौ इकसठ ईस्वी का भारत शासन अधिनियम। खंड है भारत एवं विश्व का भूगोल। भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? सत्रह पॉइंट सेवन जीरो प्रतिशत। भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। भारत की मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई कितनी है? छह हजार एक सौ किलोमीटर। भारत के संपूर्ण तटीय भाग की लंबाई द्वीप समूहों सहित कितनी है?
सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट पाँच किलोमीटर। भारत की स्थल सीमा कितने देशों के साथ मिलती है? सात। ये सात देश हैं, बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। भारत की जलीय सीमा कितने देशों के साथ मिलती है? पांच। ये पांच देश हैं, पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश एवं म्यांमार। भारत की जल एवं स्थल दोनों सीमाएं कितने देशों के साथ मिलती है? तीन। ये तीन देश हैं, बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान। इंदिरा कॉल किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर में। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु क्या है? सर क्रीक, ये गुजरात में है। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु क्या है? वलांगू, ये अरुणाचल प्रदेश में है। कोलाबा पॉइंट कहाँ पर है? मुंबई में। पॉइंट कालीमेरी किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में। मैकमोहन रेखा कब निर्धारित की गई? 1914 में शिमला में। रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण कब किया गया था? 15 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को सर सी जी रेडक्लिफ द्वारा। भारत का निकटतम समुद्री पड़ोसी पड़ोसी देश कौन सा है? श्रीलंका। कर्क रेखा भारत के किस भाग से होकर गुजरती है? मध्य से। राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा व मिजोरम से। भारतीय उपमहाद्वीप में कौन कौन से देश सम्मिलित हैं? भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल व भूटान। गुजरात के बाद किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? आंध्र प्रदेश की। भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? नौ, नाइन। भारत व पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान तथा गुजरात। भारत व चीन की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश। भारत व म्यांमार की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर तथा मिजोरम। भारत व बांग्लादेश की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय एवं पश्चिम बंगाल। भारत के कुल कितने राज्य पड़ोसी देशों की सीमा से जुड़ते हैं? सत्रह। तीन ओर बांग्लादेश से घिरा भारतीय राज्य कौन सा है? त्रिपुरा। शिमला से तिब्बत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? सिपकिला दर्रा। किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे छोटी है? गोवा। संपूर्ण भारत के कितने क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार है? चौवालीस प्रतिशत। हिमालय की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत है? प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। काराकोरम पर्वत श्रेणी का दूसरा नाम क्या है? कृष्णागिरी। लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर छोटे छोटे घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? मर्ग। हिमालय पर्वत की अराकान योमा नामक चोटी किस देश में है? म्यांमार में। शिवालिक श्रेणी का निर्माण कहाँ से हुआ है? सेनोजोइक। भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? अरावली। अरावली की पहाड़ियों के पूर्व की ओर कौन सी नदी निकलती है? बनास नदी। सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर कौन सा है? सियाचिन। कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? पश्चिमी घाट। भारत और म्यांमार के बीच कौन सी पर्वत श्रेणी सीमा का निर्धारण करती है? खासी, पटकोई तथा आराकान योमा। भारत का रूर किसे कहा जाता है? छोटा नागपुर पठार को। पश्चिमी घाट कहाँ तक विस्तृत है? ताप्ती नदी के मुहाने से कुमारी अंतर्द्वीप तक 1600 किलोमीटर। दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी चोटी कौन सी है? दोदाबेटा। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनायमुडी। इसकी ऊंचाई कितनी है? छब्बीस सौ छियानवे मीटर। यह किस पहाड़ी पर स्थित है? अन्नामलाई पहाड़ी पर। आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय भाग में कौन सी पहाड़ी है? महेंद्रगिरी पहाड़ी। भारत के पूर्वी समुद्री तट को कितने भागों में बांटा गया है? तीन, कोरोमंडल तट, गोलकुंडा तट तथा उत्तरी सरकार तट। भारत के पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह कौन से हैं? पारादीप उड़ीसा में, कोलकाता पश्चिम बंगाल में, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, चेन्नई, तूतीकोरन एवं एन्नोर तमिलनाडु में। पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख लेगून झील कौन से हैं? पुलिकट तमिलनाडु में, चिल्का ओडिशा में तथा कोलेरू आंध्र प्रदेश में। भारत के पश्चिमी तट को कितने भागों में बांटा गया है? तीन, कोंकण तट, केनरा तट तथा मालाबार तट। सॉरी, कोंकण तट, केरल तट तथा मालाबार तट। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह कौन से हैं? कांडला गुजरात में, मुंबई महाराष्ट्र में, मरमगोवा गोवा में, मैंगलोर कर्नाटक में, कोच्चि केरल में एवं न्यावा सेवा महाराष्ट्र में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सैंडल पीक 730 मीटर। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ऑन्ट्रेड। भारत के किस नाम को सफेद पानी, भारत के किस स्थान को सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? सियाचिन। जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? अक्साई चीन। किस राज्य को पहले नेफा एन ई एफ ए के नाम से जाना जाता था? अरुणाचल प्रदेश को। कोरी निवेशिका कहाँ स्थित है? कच्छ का रण में। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारत किस द्वीप का अंग है? जम्मू द्वीप का। राजस्थान का गंग नहर को पानी किस नदी से प्राप्त होता है? सतलुज से।
विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? तुंगभद्रा नदी के तट पर। सरदार सरोवर किस राज्य में है? गुजरात में। बरौनी तेल शोधक कारखाना किस राज्य में है? बिहार में। ब्राजील स्थित अमेजन बेसिन के वन क्या कहलाते हैं? सेलवास। अफ्रीका में अस्वान बांध किस नदी पर है? नील नदी पर। रबात किस देश की राजधानी है? मोरक्को की। भारत में कितना क्षेत्र वनों से आच्छादित है? सात सौ बावन पॉइंट तीन लाख हेक्टेयर। देश में कितनी वाक परियोजना कार्यरत है? तेईस। फ्री टाउन किस देश की राजधानी है? सियरा लियोन की। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित लैंड लोकेटेड देश कौन सा है? मंगोलिया। करीबा बांध कहाँ स्थित है? जाम्बिया में जम्बेजी नदी पर। विश्व प्रसिद्ध उलांग किस्म की चाय किस देश में पैदा की जाती है? ताइवान में। स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित नहरों के नाम हैं स्वेज तथा पोर्ट सईद। बुल्गारिया की राजधानी का क्या नाम है? सोफिया। तो ये था द प्लेटफॉर्म रुक्मिणी प्रकाशन का सार संग्रह।